दोस्तों, अगर आप भी यार स्टूडेंट हैं, हाउस वाइफ है या फिर आप अगर कोई भी जॉब नहीं करते हैं एंड आप अपनी लाइफ का फर्स्ट क्रेडिट कार्ड बनवाना चाहते हैं तो यार One Card Credit Card आपके लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकती है। क्योंकि यार करंट टाइम में One Card Credit Card आपको विदाउट एनी इनकम प्रूफ सिर्फ आपके KYC document, Aadhaar card and PAN card के बेस पर ऑफर किया जा रहा है। एंड यार सबसे जबरदस्त बात जो इस क्रेडिट कार्ड की मुझे अभी करंट टाइम में लग रही है, यार ये क्रेडिट कार्ड आपको लाइफ टाइम के लिए फ्री मिल रहा है। इसकी यार जीरो ज्वाइनिंग फीस है एंड जीरो इसकी एनुअल फीस आपको करंट टाइम में ऑफर की जा रही है। तो यार आप इस मौके को अपने हाथ से ना जाने दें, पता नहीं ये मौका आपके हाथ से कब चला जाए। तो इस वीडियो को आप विदाउट स्किप किए देख लीजिए। एंड दोस्तों One Card Credit Card के यार अप्रूवल के चांसेस भी अभी करंट टाइम में बहुत ज्यादा हाई हो चुके हैं, क्योंकि यार जहां इस क्रेडिट कार्ड को पहले टाइम में सिर्फ एक बैंक यहां पर जारी करता था, इसलिए यार आपके क्रेडिट कार्ड एप्लीकेशन रिजेक्शन के चांसेस भी बहुत ज्यादा हाई होते थे। लेकिन यार करंट टाइम में इस क्रेडिट कार्ड को चार से ज्यादा बैंक मिलकर यहां पर इशू कर रहे हैं। उन बैंकों के यार अगर मैं आपको नाम बताना चाहूं तो यार bank of Baroda, SBM bank, South Indian bank and Federal bank मिलकर इस One Card Credit Card को यहां पर जारी कर रहे हैं। इसलिए यार चार बैंक से ज्यादा जब एक क्रेडिट कार्ड को मिलकर जारी करते हैं ना, तो यार वहां पर अप्रूवल के चांसेस बहुत ज्यादा हाई हो जाते हैं। इसलिए यार आप मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को आप ध्यान से देख लीजिए, कोई भी स्टेप मिस मत कीजिए। अब यार इस बात को सुनकर बहुत सारे भाई मुझे कमेंट करेंगे कि सर यार ये क्रेडिट कार्ड हमें विदाउट एनी इनकम प्रूफ किस लिए ऑफर किया जा रहा है। यार आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताना चाहता हूं, one card credit card current time में यार आपको एफडी के अगेंस्ट ऑफर किया जा रहा है। अब यार एफडी का नाम सुनकर आप इस वीडियो को छोड़कर मत भागना, क्योंकि यार एफडी के अगेंस्ट सिर्फ ये क्रेडिट कार्ड उन लोगों को ऑफर किया जाता है जिनकी यार जीरो सिबिल होती है, वो अपनी लाइफ का पहला क्रेडिट कार्ड बनवाना चाहते हैं। अगर आपकी यार पहले से अच्छी खासी सिबिल है, आप जॉब करते हैं एंड आप यार One Card Credit Card को अपने यहाँ पर पर्सनल यूज के लिए बनवाना चाहते हैं, तो यार उसका तरीका भी मैं आपको बताने वाला हूं। यहाँ पर दोस्तों अगर आप जीरो सिबिल पर अपना इस One Card Credit Card को बनवाएंगे तो यहाँ पर आपको कम से कम तो पांच हजार रुपए की एफडी करनी होगी। जो बैंकों के नाम मैंने आपको पीछे रिवील किए हैं कि उनमें से किसी भी एक बैंक में आपकी यार पांच हजार रुपए की कम से कम अमाउंट की एफडी हो जाएगी एंड उसके ऊपर आपको अप टू सेवन परसेंट तक का रिटर्न यहां पर मिल जाएगा। एंड यार जितने अमाउंट के आप एफडी करके एफडी के अगेंस्ट अपना क्रेडिट कार्ड बनवाते हैं, उतनी ही लिमिट आपको क्रेडिट कार्ड के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। एंड पांच हजार रुपए की एफडी पर आपको प्लास्टिक वेरिएंट का one card credit card offer किया जाता है। एंड यार अगर आप अपनी इस एफडी की अमाउंट को बढ़ाकर पचास हजार रुपए तक ले जाते हैं तो यहां पर आपको मेटल वेरिएंट का क्रेडिट कार्ड ऑफर किया जाता है, जिसके यार बहुत जबरदस्त फीचर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। यहां पर भी आपको अप टू सेवन परसेंट तक का रिटर्न आपकी एफडी के ऊपर मिल जाता है। अब दोस्तों अगर मैं आपसे इस One Card Credit Card के बेनिफिट्स के बारे में बात करूं, अगर आप इस One Card Credit Card के जो ऑफिशियल यार पार्टनर ब्रांड है उसकी वेबसाइट पे जाकर अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड से स्पेंड करते हैं तो यार आपको यहाँ पर फाइव एक्स रिवार्ड पॉइंट देखने के लिए मिल जाते हैं। एंड इससे अदर अगर आप किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जाकर स्पेंड करते हैं या फिर किसी भी ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पे जाकर स्पेंड करते हैं तो वहां पर भी आपको one X reward point offer किए जाते हैं। यहाँ पर यार एक रिवार्ड पॉइंट की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट टू फाइव पैसा। तो इस हिसाब से आप यहां पर कैलकुलेशन कर सकते हैं कि कितना ज्यादा फायदा आपको होने वाला है। दोस्तों यार इस One Card Credit Card के अंदर जो आपको एक निगेटिव पॉइंट देखने के लिए मिल जाता है, यहां पर अगर आप अपने इस क्रेडिट कार्ड को एफडी के अगेंस्ट यहां पर बनवाते हैं एंड आप अपनी एफडी अगर छह महीने से पहले ब्रेक करते हैं तो यार आपके ऊपर यहाँ पर पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी की पेनल्टी लग जाती है। एंड अगर आप इस एफडी को आफ्टर सिक्स मंथ ब्रेक करेंगे तो आपके ऊपर यार किसी प्रकार की कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। सो दोस्तों आपने यार इस One Card Credit Card के बेनिफिट्स एंड हिडन चार्जेस के बारे में समझ लिया है। अब मैं यार आपको लाइव अपना क्रेडिट कार्ड अप्लाई करके एंड बनाकर दिखा देता हूं कि यार आपको ये क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई किस तरह से करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों One Card Credit Card को बनवाने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी। जैसे ही आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे आप रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे प्ले स्टोर के ऊपर। यहाँ पर आपको one card metal credit card की ऑफिशियल एप्लीकेशन अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल कर लेनी है। यार ये एप्लीकेशन 100% सेफ एंड सिक्योर है। लगभग एक करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है एंड 4.4 की रेटिंग प्ले स्टोर के ऊपर इसे मिली हुई है। तो बिना किसी टेंशन के आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुकी है। डाउनलोड होने के बाद आपको सिंपल इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ यहाँ पर परमिशन अलाउ करने के लिए बोला जाएगा, तो यहाँ पर आप इसे अलाउ कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको simply smart card smart application यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों इस पेज पर आने के बाद यार बहुत सारे भाई बहुत बड़ी गलती करते हैं, वो अपना कोई भी मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं, वो मोबाइल नंबर उनके आधार कार्ड में एंड पैन कार्ड में लिंक नहीं होता है। तो यार आप एक बात का जरूर ध्यान रखें, आप यहाँ पर मेक श्योर कीजिए आप अपना वही मोबाइल नंबर एंटर करें जो आपके आधार एंड पैन कार्ड में लिंक है। तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है एंड फिर यहाँ पर आपको वेरीफाई फोन नंबर पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी सेंड की जाती है। सिंपली आपको वो ओटीपी यहाँ पर एंटर कर देनी है, देन आपको यहाँ पर कंफर्म वाले सेक्शन पर क्लिक कर देना है। हमारे पास भी यार ओटीपी आ चुकी है। यहाँ पर दोस्तों हमारी ओटीपी वेरीफाई हो चुकी है एंड हमारे पास यार यहाँ पर मेटल क्रेडिट कार्ड का कुछ इस तरह का एनिमेशन यहाँ पर निकल के आता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। कितना ज़बरदस्त एनिमेशन आपको देखने के लिए मिल जाता है। एंड इसी तरह का क्रेडिट कार्ड आपको अगर आप मेटल वेरिएंट का बनवाएंगे तो यहाँ पर आपको ऑफर किया जाएगा। अब यार यहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के लिए सिंपल यार स्टार्ट एप्लीकेशन वाले सेक्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर यार हमें अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करनी होगी। ईमेल आईडी वेरीफाई करने के लिए हमारे सामने यहाँ पर एक जो ऑप्शन निकल के आता है साइन इन विद जीमेल, आपको सिंपली इस सेक्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर जितनी भी ईमेल आईडी यहाँ पर ओपन होंगी सारी ईमेल आईडी आपकी ओपन हो जाएंगी। तो जिस भी ईमेल आईडी को आप अपनी एप्लीकेशन में यहाँ पर एंटर करना चाहते हैं उस ईमेल आईडी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। देन आपकी ईमेल आईडी के ऊपर एक वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर सेंड किया जाएगा। अब दोस्तों इस One Card Credit Card में आपको अपना एक पिन जनरेट करना होगा, जिस पिन की हेल्प से जब भी आप इस एप्लीकेशन को दोबारा लॉगिन करेंगे तो आपको वही पिन यहाँ पर एंटर करना होगा, उसी पिन से आपका ये एप्लीकेशन लॉगिन होगी। तो यहाँ पर यार आप ये जो एंटर ऐप पिन वाले सेक्शन में आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी 4 डिजिट का पिन यहाँ पर एंटर कर दीजिए, फिर आपको वही same pin confirm app pin में एंटर कर देना है। उसके बाद अगर आप इस एप्लीकेशन पर अपना फिंगरप्रिंट अनेबल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर फिंगरप्रिंट को सिलेक्ट कर लेंगे। एंड अगर आप फिंगरप्रिंट अनेबल नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर यार इसे आप इनेबल फिंगरप्रिंट को छोड़ दीजिए। देन आपको यहाँ पर सिंपली आपके सामने जो ऑप्शन निकल के आता है कन्फर्म का, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर यार हमें अपनी पर्सनल डिटेल अपने पैन कार्ड के अकॉर्डिंग फिल करनी होगी। तो यार आपके पैन कार्ड के अंदर जो यार आपका फर्स्ट नेम है आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम वाले सेक्शन में एंटर कर देना है। एंड जो आपका यार लास्ट नेम है आपको यहाँ पर लास्ट नेम वाले सेक्शन में एंटर कर देना है। एंड जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है आपको यहाँ पर एंटर कर देनी है। देन आपका जो भी जेंडर है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यार आपके सामने यहाँ पर ये कंफर्म वाली टैब निकल के आ जाती है। सिंपली आपको इस कंफर्म वाली टैब पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर अब आपको अपना करंट एड्रेस एंटर करना होगा, जिस एड्रेस पे आपका one card credit card deliver किया जाएगा। सिंपली आपको गोट इट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका जो करंट डिलीवरी एड्रेस है, यानी कि जिस एड्रेस पे आप अपने One Card Credit Card को डिलीवर करवाना चाहते हैं वो एड्रेस यहाँ पर आपको कंप्लीट एंटर कर देना है। जो भी यार आपकी यहाँ पर हाउस नंबर है, फ्लैट नंबर है, बिल्डिंग नेम है, आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। आप अपने एरिया की कॉलोनी, स्ट्रीट, सेक्टर आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। एंड आपके नियर बाय जो भी लैंडमार्क लगता है आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। देन आपका कंप्लीट एड्रेस एंटर करने के बाद आपके एड्रेस का जो यार पिन कोड है वो पिन कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। देन आपको सिंपली ये जो कंफर्म वाली टैब आपके सामने निकल के आती है इस टैब पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज में जो भी आपका पैन कार्ड का नंबर है आपको अपने पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर एंटर कर देना है। देन आपको अपने पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर री एंटर करना है। देन उसके बाद आपको सिंपली कंफर्म वाली टैब पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपने जो डिटेल फिल की है वो डिटेल आपको शो हो जाती है। तो सारी डिटेल को अपनी क्रॉस चेक करने के बाद यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको यहाँ पर ये जो नीचे की तरफ कंफर्म वाली टैब देखने के लिए मिल जाती है, इस कंफर्म वाली टैब पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यार इस पर आप क्लिक करते हैं यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस निकल के आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम आ चुके हैं इस एफडी वाले पेज के ऊपर। यहाँ पर यार हम कम से कम तो पाँच हजार रुपए की एफडी हमें One Card Credit Card को बनवाने के लिए करनी होगी। यहाँ पर दोस्तों जो आप एफडी करते हैं नीचे की तरफ आपको आपका बैंक से हो जाता है। हमारे केस में हमारी जो एफडी होगी वो यार होगी एस बैंक के अंदर, यानी कि एसबीएम बैंक के अंदर हमारी ये एफडी क्रिएट होगी। एंड इस एफडी के ऊपर हमें एनुअल अप टू सेवन परसेंट तक का रिटर्न भी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। अब यार बहुत सारे भाई हमें कमेंट करते हैं कि सर हमारी तो पहले से अच्छी खासी सिबिल है, तो क्या हमें भी एफडी करनी होगी? यार अगर आपकी अच्छी खासी सिबिल है तो यहाँ पर आपके सामने ये एफडी वाला पेज नहीं आएगा। यहाँ पर आपसे आपके वर्क प्रोफेशन के बारे में पूछा जाएगा, आप क्या जॉब करते हैं, किस कंपनी में करते हैं, कितनी आपकी सैलरी है, ये सारी चीज़ें आपसे एंटर कराई जाएगी। अगर आपकी सारी चीज़ें यहाँ पर सही होती है तो यार आपका virtual one card credit card hand to hand generate हो जाएगा। बस आपको सिंपल सा प्रोसेस फॉलो करना होगा। तो यार अपनी करंट टाइम में एफडी कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पर एफडी की अमाउंट एंटर कर देनी है। हमने यार पाँच हज़ार रुपये एंटर कर दी है एंड आप अपने इस पेमेंट को यूपीआई के थ्रू या फिर बैंक ट्रांसफर के थ्रू कंप्लीट कर सकते हैं। तो हम यार यहाँ पर यूपीआई को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये की एफडी यहाँ पर करने के लिए प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है। हमारे जो यहाँ पर one card credit card की हमें लिमिट मिलने वाली है वो भी यार हमें पाँच हज़ार रुपये की मिलने वाली है। एंड एफडी हमारे जिस बैंक के अंदर हो रही है वो बैंक हमें यहाँ पर शो हो चुका है। एंड यार हमारी एफडी जब मैच्योर हो जाएगी तीन सौ नब्बे दिन के बाद साढ़े छः परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे हमारी यार एफडी की अमाउंट यहाँ पर हो जाएगी पाँच हज़ार तीन सौ सत्तावन रुपये। एंड हमें यार करंट टाइम में प्लास्टिक वेरिएंट का one card credit card offer किया जा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी यूपीआई आईडी से एक रुपए की ट्रांजैक्शन करके अपना यूपीआई मेथड वेरीफाई करना होगा। तो यार यूपीआई मेथड वेरीफाई करने के लिए आपको सिंपली आपके सामने यहाँ पर ये जो ऑप्शन निकल के आता है यूपीआई क्विक वेरिफिकेशन का, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें यार यहाँ पर Onecard का लोगो शो हो चुका है। एंड यहाँ पर हम जिस भी यूपीआई एप्लीकेशन से अपना पेमेंट यार कंप्लीट करना चाहते हैं वो सारी एप्लीकेशन हमें यहाँ पर शो हो चुकी है। आप जिस भी एप्लीकेशन से अपना यूपीआई पेमेंट कंप्लीट करना चाहते हैं उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यार हमें अपने इस one card credit card के अंदर एक नॉमिनी को ऐड करना होगा। नॉमिनी के साथ आपका रिलेशन क्या है वो रिलेशन आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। नॉमिनी का नाम आपको यहाँ पर एंटर कर देना है एंड नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ क्या है आपको यहाँ पर एंटर कर देनी है। देन आपको सिंपली ऐड नॉमिनी वाले सेक्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें हमारा one card credit card यहाँ पर शो हो चुका है। यहाँ पर हमें ये one card credit card जो जारी कर रहा है वो यार कर रहा है यहाँ पर एसबीएम बैंक, जैसे कि आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा। आपके क्रेडिट कार्ड में आपका क्या नाम होने वाला है आपको यहाँ पर शो हो जाएगा, आपका लास्ट नेम आपको यहाँ पर शो हो जाएगा एंड वीज़ा वेरिएंट का ये क्रेडिट कार्ड आपको ऑफर किया जाएगा। सारी चीज़ें क्रॉस चेक करने के बाद आपको इस कंफर्म वाली टैब पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप इस प्रोसेस को कंफर्म करते हैं आपका क्रेडिट कार्ड बनने का जो प्रोसेस है वो यार 100% कंफर्म हो चुका है। अब यार आपको इस One Card एप्लीकेशन को दोबारा से अपने स्मार्टफोन के अंदर ओपन कर लेना है। हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हमने जो अपना एम पिन क्रिएट किया था वो एम पिन हमें यहाँ पर एंटर कर देना है। Then जैसे आप एम पिन एंटर करेंगे आपके सामने यहाँ पर आपका जो क्रेडिट कार्ड का नंबर है वो यहाँ पर शो हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपके जो क्रेडिट कार्ड है उसके यार आपको लास्ट के जो फोर डिजिट होते हैं वो आपको शो हो जाते हैं। आपकी यार जो एक्सपायरी है वो डेट आपको शो हो जाती है एंड आपको जो लिमिट मिली है वो यहाँ पर आपको शो हो जाती है। आप अपनी जो फिजिकल क्रेडिट कार्ड है उसका यार स्टेटस आप यहाँ पर क्लिक करके अपना ट्रैक कर सकते हैं एंड जो आपका फिजिकल क्रेडिट कार्ड आएगा उसे आप यहाँ पर एक्टिवेट वाले आइकन पर क्लिक करके एक्टिवेट भी कर सकते हैं। आप यार अपनी अगर क्रेडिट कार्ड की लिमिट को इंक्रीज करना चाहते हैं तो लिमिट इंक्रीज करने के लिए आपको यहाँ पर इंक्रीज your limit पर क्लिक करके आप इंक्रीज भी कर सकते हैं। अपनी जो आप यहाँ पर शॉपिंग करते हैं उस ईएमआई को, यानी कि उस बिल को अगर आप ईएमआई में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ईएमआई को कन्वर्ट भी कर सकते हैं एंड यहाँ पर आपको गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन भी मिल जाता है। सो यार इस तरह से आपने आज की इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस यार समझ लिया है कि आप One Card Credit Card को किस तरह से घर बैठे बनवा सकते हैं। सो दोस्तों जैसे कि आज की इस वीडियो में आपने कंप्लीट प्रोसेस समझ लिया है कि आप किस तरह से अपनी जीरो सिबिल पर अब हर कोई One Card Credit Card को बहुत ही इजीली बनवा सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक करके सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की बैंकिंग की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में या फिर इंस्टाग्राम पर जाकर पूछ सकते हैं, हम आपका ज़रूर रिप्लाई करेंगे। हम आपसे मिलेंगे फिर किसी दिन फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।